हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, क्या है हालचाल? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर से एक animation वीडियो बनाना सीखने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम flipaclip एप्लीकेशन की हेल्प से animation वीडियो कैसे बनाते हैं। फिलहाल मैंने animation वीडियो के ऊपर बहुत सारे वीडियो अपलोड कर दिए हैं अपने यूट्यूब चैनल पर, तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे पेज पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल सबसे पहले मैं आप लोगों को एक वीडियो दिखाऊंगा और उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि उस वीडियो को हमने कैसे बनाया। तो ये अभी मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इस वीडियो को आपको दिखाना चाहूँगा और इस वीडियो को मैंने कैसे बनाया उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप ये वीडियो एक बार देख लें।
अच्छा ये बताइए, जो बम फटा तो क्या एकदम से फटा? नहीं नहीं, एकदम से नहीं फटा, एकदम से नहीं फटा। बम पहले हमारे बाजू में आए, फिर मुझे देख के थोड़ा सा शर्माए, फिर लुढ़कते लुढ़कते मेरे नजदीक आए, फिर नजदीक आके बोले मैं बम हूं, आप बुरा ना माने तो फट लूं। मैंने कहा जब आ गए हो तो फट लो। मेरी ओर देख के बम बोले फुचुक।
दोस्तों यदि आपने animation वीडियो देख लिया होगा तो मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा, ये जो animation है ये अभी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं है। यहाँ पर मैं कुछ वीडियो एडिटिंग करने वाला हूँ। वीडियो एडिटिंग करने के बाद ओवरऑल जो हमारा रिजल्ट कैसे निकल के आएगा उसके बारे में भी हम एक बार चर्चा देख कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को अपने काइनमास्टर की हेल्प से मैं इसे एडिट करता हूँ। तो मैं वहाँ पर जाके आपको इस वीडियो को दिखा देता हूँ और तब जाके इसका रिजल्ट जो है वो हमारे कैसे सामने आया उसको भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले
अच्छा ये बताइए, जो बम फटा तो क्या एकदम से फटा? नहीं नहीं, एकदम से नहीं फटा, एकदम से नहीं फटा। बम पहले हमारे बाजू में आए, फिर मुझे देख के थोड़ा सा शर्माए, फिर लुढ़कते लुढ़कते मेरे नजदीक आए, फिर नजदीक आके बोले मैं बम हूँ, आप बुरा ना माने तो फट लूं। मैंने कहा जब आ गए हो तो फट लो। मेरी ओर देख के बम बोले फुचुक।
इसके बाद दोस्तों हम यहाँ से वापस आएंगे और जाएंगे अपना flipaclip एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में। इसके बाद इस प्रोजेक्ट की बेसिक जानकारी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो जब मैं इस प्रोजेक्ट को ओपन करूँगा, थ्री डॉट्स पर क्लिक करूँगा और इसकी सेटिंग पे जाऊँगा, प्रोजेक्ट सेटिंग पे, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो कैनवास साइज है वो वाइट है और इसका जो साइज है वो दस अस्सी पी है। इसके बाद इस animation को मैंने बारह पी एस पे बनाया है। यहाँ पर थोड़ी सी बेसिक जानकारी मैं और देना चाहूँगा। इस animation को बनाने के लिए मुझे 340 फ्रेम्स ड्रा करने पड़े हैं, जो तब जाके हमारा जो है 28 सेकेंड का वीडियो बना है। इसके बाद यदि आप नीचे की ओर देखेंगे तो हमें यहाँ पर एक लेयर टैब मिलता है, जिसके ज़रिए हम यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट को अलग-अलग छोटे-छोटे भागों में बांटते हैं और हमें अपने प्रोजेक्ट को बनाने में आसानी होती है। तो यदि आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पर 6 लेयर्स हैं, जिनको मैंने अलग-अलग तरीके से यूज किया है और कैसे मैंने यूज किया है उसको भी मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले जब लेयर वन पर आप क्रिएट क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि सबसे नीचे वाला जो हमारी लेयर है वहाँ पर मैंने बैकग्राउंड को ड्रा किया है। तो सबसे पहले मैं ऊपर वाली लेयर्स को यदि हाइड कर दूँ, सारी की सारी लेयर्स को हाइड कर दूँ, एक मिनट, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैंने सारी की सारी लेयर्स को हाइड कर दिया है और उसके बाद जो हमारे पास सिंपल बचा हुआ है वो केवल बैकग्राउंड बचा हुआ है। तो सबसे पहले आपको एक बैकग्राउंड ड्रा कर लेना है अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छा लगता है। आप किसी और भी सॉफ्टवेयर का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि मैं करता हूँ आई बी एस पेंट एक्स की। और यदि आपको आई बी एस पेंट एक्स का उपयोग करना नहीं आता है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के पेज को विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर मैंने आई बी एस पेंट एक्स के बारे में पहले ये ट्यूटोरियल्स अपलोड कर रखे हैं। तो आपको बैकग्राउंड यहाँ पर बना लेना होगा। आप चाहें तो यहाँ पर भी बना सकते हैं, पर यदि आप इस तरीके के यहाँ पर बैकग्राउंड बनाना चाहेंगे तो थोड़ी सी आपको मुश्किल होगी, तो आप किसी और सॉफ्टवेयर का उपयोग कर सकते हैं। जब आपका बैकग्राउंड कंप्लीट हो जाए तो सिंपली आप यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करके ऐड इमेज पर क्लिक करके यहाँ से अपना बैकग्राउंड इंपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली हमें करना क्या होगा, हम लेयर टू जो हमारी लेयर है यहाँ पर, जिसमें मैंने नाम दे रखा है करेक्टर, हम सिंपली लेयर्स को नाम इसलिए देते हैं ताकि हमें याद रहे कि किस लेयर्स में मैंने किस ऑब्जेक्ट को ड्रा कर रखा है। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर करेक्टर को ड्रा कर रखा है, तो इसको मैं अनहाइड कर देता हूँ। इसके बाद कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर अपने करेक्टर को ड्रा कर रखे हैं। तो सिंपली आप भी कुछ आसानी से सर्किल की हेल्प से, मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पर सर्किल के टूल, सर्किल टूल हेल्प की, की हेल्प से आप यहाँ पर कुछ इस तरीके से अपने करेक्टर को ड्रा कर सकते हैं। और यहाँ पर मिरर टूल, मिरर टूल की हेल्प से आप इसकी दोनों तरफ की बॉडी को एक, एक ही बार में बना सकते हैं, कुछ ऐसे। तो फिलहाल आप इसी तरीके से जैसे मैं बता रहा हूँ यहाँ पर अपने करेक्टर को बना लें। और यदि आपके पास कोई पहले से करेक्टर है तो आप उसको भी ऐड इमेज पे जाके यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इन चीज़ों को हटा लेता हूँ क्योंकि मुझे इन सभी चीज़ों की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद हमारे पास तीन नंबर की लेयर है जिसका नाम है लेयर सिक्स। फिलहाल मुझे इसका नाम देना चाहिए यहाँ पर हेयर, क्योंकि हमने यहाँ पर हेयर को ड्रा कर रखा है। तो मैं इसको नाम चेंज करके हेयर ही रख देता हूँ। और जब इसको मैं अनहाइड करूँगा तब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमारे जो करेक्टर के हेयर हैं वो दिखने लगे। तो इस लेयर में मैंने हेयर्स को ड्रा किए हैं। हम बाद में ये भी चर्चा करेंगे कि हमने यहाँ पर अलग अलग लेयर्स में अलग अलग चीज़ों को क्यों ड्रा किया है। और यदि आप इसकी विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के पेज पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं जहाँ पर मैंने लेयर टैब के बारे में बताया था, या तो या फिर आप हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में से वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर हमारे पास एक और लेयर है, ये वाली लेयर, इसमें मैंने हैंड और आइज़ को ड्रा किया है। तो मैं जब इसको अनहाइड करूँगा तब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमारे करेक्टर के हैंड यहाँ पर और हमारे करेक्टर की आइज़ दिखने लगी। और आइज़ वगैरह कैसे ड्रा करनी है वो आप यहाँ पर सिंपल देख पा रहे हैं। कोई इजी बहुत कठिन मेथड नहीं है आइज़ ड्रा करने के लिए, बस आपको एक छोटा सा सर्किल लेना है यहाँ पर कुछ ऐसे, और उसमें वाइट कलर को फिलअप कर देना है। और इसके बाद पेन साइज को इंक्रीज करते हुए और यहाँ पर एक सिंपली आपको ब्लैक डॉट रखना होगा और हमारी आंख बन जाएगी। और इसी तरीके से यदि आप आईब्रो को ड्रा करना चाहते हैं तो सिंपली आप सर्किल टूल की हेल्प से कर सकते हैं। बस आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि इसको सबसे पहले अच्छे से सेट कर लेंगे अपने आइस के ऊपर, और सेट करने के बाद सिंपली आप इसको लॉक कर देंगे ताकि हमारा सर्किल जो है वो हिले नहीं। और यहाँ पर ब्रश में जाके आपको यहाँ पर इंक वाला ब्रश चूज करना होगा क्योंकि हमें यहाँ पर सेंसिटिविटी थोड़ी सी अच्छी मिलती है। और इसको ब्लैक कलर पिकअप करेंगे और यहाँ पर कुछ ऐसे आईब्रो को भी ड्रा कर देंगे। आप थोड़ा अच्छे से भी कर सकते हैं, मैंने उदाहरण के तौर पर आपको बताया कि कैसे आइस को ड्रा करना है। इसके बाद सबसे ऊपर जो लेयर है, ऊपर से एक और लेयर है हमारे पास, यहाँ पर, सॉरी, यहाँ पर माउथ वाली लेयर। यहाँ पर सिंपली हमने अपने करेक्टर के माउथ को ड्रा किया है। तो सिंपली जब मैं इसे अनहाइड करूँगा तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमारे जो करेक्टर हैं उसके माउथ भी दिखने लगे यहाँ पर कुछ ऐसे। और इसके बाद जो सबसे लास्ट वाली लेयर है ऑब्जेक्ट, यहाँ पर हमने अपने माइक को ड्रा किया है। यहाँ पर आप जो माइक देख पा रहे होंगे यहाँ पर। अब मैं आप लोगों को एक छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा कि मैंने अलग लेयर्स में अलग अलग चीज़ों को क्यों ड्रा किया। तो मैंने, मैं मानता हूँ कि हमारे पास सबसे पहली वाली लेयर थी वो बैकग्राउंड की लेयर थी। अब यदि मैं यहाँ पर कोई भी चीज़ ड्रा करूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर एक सर्किल को ड्रा करूँ, सर्किल को ड्रा कर लेता हूँ, हाँ, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक सर्किल को ड्रा किया और मैंने यहाँ पर कोई भी कलर को फिलअप कर दिया। मैं किसी दूसरे कलर को फिलअप करना पसंद करूँगा। हाँ, यहाँ पर मैंने जैसे कोई कलर फिलअप कर दिया। इसके बाद मुझे एनिमेशन में इस ऑब्जेक्ट को उठा के कहीं और पे रखना है, तो मैं इसको सिलेक्शन दूँ के दूंगा और इसको कहीं मूव कराने की कोशिश करूँगा। तब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारा बैकग्राउंड भी कट रहा है। तो इस कारण से हमने यहाँ पर अलग-अलग लेयर्स में अलग-अलग चीज़ों को ड्रा किया है।
अब हम आते हैं अपने मेन मुद्दे पे, जहाँ पर हम सीखेंगे कि हमारा जो एनिमेशन है वो कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके से फ्रेम वन कंप्लीट कर लेना होगा। फ्रेम वन कंप्लीट करने के बाद अब हमें आगे के फ्रेम को ड्रा करने की आवश्यकता नहीं होती है। सिंपली अपने करेक्टर में थोड़ा बहुत मोमेंट दिखाना होता है और कहीं दूसरे की सीन दिखानी होती है तो हम हमें उसको ड्रा करना पड़ता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर देख दिखा दूँ फ्रेम्स व्यूअर में जाके कि हमने हमारे पास यहाँ पर कितने सारे फ्रेम्स हैं। तो क्या ये सभी के सभी फ्रेम्स को हमें ड्रा करने की आवश्यकता है? तो इसका जवाब है नहीं। बस कुछ ही फ्रेम्स में हमें जो चेंजमेंट करना रहता है उन्हीं फ्रेम्स को हमें ड्रा करना रहता है और बाकी के फ्रेम हम सिंपली copy paste करते हैं। तो फिलहाल मैं आप लोगों को दिखा दूँ, मैंने पहले ही वैसे ही बता दिया था थ्री थ्री नाइन फ्रेम्स हमारे पास यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल हमारा पहला फ्रेम कंप्लीट है। अब हमें करना क्या होगा, हमें अपने करेक्टर से कोई बात बुलवानी है तो वो हम कैसे करेंगे? तो उसके लिए हम हमें करना क्या होगा, हम हमारे पास जो फ्रेम नंबर वन है उसको हम सिलेक्ट करेंगे। अभी आप आपके पास यहाँ पर जो और आगे के फ्रेम है, जब आप प्रोजेक्ट को स्टार्ट करेंगे तो आपके पास ये फ्रेम नहीं होंगे, तो आपको इन चीज़ों को इग्नोर करना है, यानी कि आपको कुछ ऐसा देखना है कि हमारे पास केवल एक ही फ्रेम है। तो हम इसको सिलेक्ट करके यहाँ पर आपको नीचे की तरफ कॉपी का बटन दिख जाएगा, यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद इसको आगे की तरफ एक बार पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद होगा क्या कि हमारा जो ये वन नंबर का फ्रेम था ये डुप्लीकेट हो जाएगा, यानी कि इस फ्रेम के दो फ्रेम बन जाएंगे। तो फिलहाल मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है तो मैं इसे हटा लूँगा। तो मैंने माना मैंने यहाँ पर दो फ्रेम बना ली। अब हमारे पास वन और टू फ्रेम होंगे। अब हमें यहाँ पर माउथ लिपसिंग करनी है। तो दोस्तों माउथ लिपसिंग कैसे करते हैं उसके लिए पहले ही मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है, जिसको आप देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के पेज पे जाके या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से जाके वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। तो फिलहाल माउथ लिपसिंग के लिए हमें करना क्या होता है, फिलहाल मैं आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर वॉइस को बंद करता हूँ और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि हमारे पास जब भी कोई भी मोमेंट नहीं दिखाना होता है अपने एनिमेशन में तो एक ही फ्रेम को हम आगे की ओर पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पर 12 पीस का मतलब है दो, दोस्तों कि हम 12 इमेजेस को ड्रा करेंगे, उसके बाद हमारा एक सेकेंड का वीडियो बनेगा। लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जब हमें हमारे एनिमेशन में कोई भी मोमेंट नहीं हमें दिखाना होता है तो हम उन्हीं उसी फ्रेम्स को आगे की ओर पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास यदि आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, एक नंबर फ्रेम, दो नंबर फ्रेम, तीन नंबर फ्रेम, चार नंबर फ्रेम, यहाँ तक हमारे एनिमेशन में कोई भी मोमेंट नहीं है। तो सिंपली चार नंबर के फ्रेम तक हम इसी फ्रेम्स को जो हमने पहला फ्रेम बनाया था उसको आगे की ओर पेस्ट कर सकते हैं। तो हमने माना कि यहाँ पर फ्रेम्स व्यूअर में जाके इस फ्रेम को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद कॉपी करेंगे और इसके फ्रेम को चार बना लेंगे, तीन चार।
तो फ़िलहाल मैंने पहले ही बना रखे हैं तो मैं नहीं बनाऊंगा, लेकिन मैंने आपको बताने के लिए ये किया। इसके बाद पाँच नंबर के फ्रेम में हमें थोड़ा सा मोमेंट देखने को मिला है और वो मोमेंट इसके सिर का है, यानी कि करेक्टर, अगर मैं इसको करेक्टर वन मानूं और इसको करेक्टर दो मानूं तो ये दो वाले करेक्टर ने अपने सिर को यहाँ पर थोड़ा सा रोटेट किया है। तो वो हम कैसे करेंगे, तो ये दोस्तों हमें मैनुअल ड्रा करना पड़ता है। तो वह वो मैनुअल कैसे करना पड़ता है तो मैं आप लोगों को उसको भी बता देता हूँ। तो फ़िलहाल इसको करने के लिए आपको करना क्या होगा, मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पर इसके जो हेयर्स हैं, आप यहाँ पर देखेंगे तो इसके हेयर्स कुछ इस तरीके से थे। यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे कि इसके हेयर्स कुछ इस तरीके से हैं और जब पाँच नंबर के फ्रेम में हम आएंगे तो इसके हेयर्स कुछ इस तरीके से हो गए। तो इसी में हमें यहाँ पर चेंजमेंट करना है। और साथ ही साथ इसकी आइस में भी हम यदि आप देखेंगे तो इसकी आइस यहाँ पर कुछ इस तरीके से थी और जब पाँच नंबर के फ्रेम में हम आए तो इसकी आइस कुछ इस तरीके से होगी। तो इसको हम अच्छे से देखने के लिए हम यूज करते हैं ऑनियन स्क्रीन का। अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो हमारा चार नंबर का फ्रेम था ये, इसके बाद जो हमारा पाँच नंबर का फ्रेम है उसमें कुछ इस तरीके से हमें चेंजमेंट करना पड़ा है। यानी कि यहाँ पर ये जो आपको यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा दूँ, यहाँ पर ये जो आइस आपको दिख रही है, मैं पेन की हेल्प से ही दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक मिनट दोस्तों, अभी मैं लेयर वन पे जाना होगा हमें, तभी मैं आपको अच्छे से दिखा पाऊँगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये जो ब्लर में हमें आइस दिख रही है, ये दोस्तों रियल में आइस नहीं है, ये हमारी ओनियन स्क्रीन है जो कि पिछले वाले फ्रेम की पोजीशंस को दिखाती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, तो इससे हमें पता चलता है कि पिछले वाले फ्रेम्स की हमारी आइस की पोजीशंस क्या थी और यहाँ पर पिछले वाले माउथ की पोजीशंस क्या थी। और इसी तरीके से हम इस ओनियन स्क्रीन की हेल्प से देख पाते हैं कि हमारे पास जो हेयर का स्टाइल था उसमें यहाँ पर क्या चेंजमेंट हुआ है। तो अब हमें करना क्या होगा, हमें मैंने पहले ही बता दिया। अब जैसे कि हमें इस पोजीशन में अपने करेक्टर को लाना है, तो सबसे पहले मैं इसे की ओनियन स्क्रीन को बंद कर दूंगा। तो मैं आप लोगों को ये एक बार करके भी दिखा देता हूँ। तो हमारे पास चार नंबर का फ्रेम था, फिलहाल मैं इसे आगे कॉपी कर लेता हूँ, बाद में इसे डिलीट कर दूँगा क्योंकि हमारा एनिमेशन नहीं बिगड़ना चाहिए। तो मैं आपको बताने के लिए इसको एक बार कॉपी करके आगे पेस्ट कर देता हूँ। हाँ, मैंने कॉपी कर लिया और अब उस तरीके से हमें दिखाना है, तो हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हम उस लेयर पे जाएंगे जहाँ पर मैंने हेयर्स को ड्रा किया है, तो हम उस हेयर्स वाली लेयर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे इरेजर टूल की हेल्प से यहाँ पर इसको, इसके हेयर्स को कुछ इस तरीके से यहाँ पर मिटा लेंगे। थोड़ा सा आपको भी अच्छे से करना है।
कुछ इस तरीके से। और इसके बाद हमें करना क्या होगा, हम जाएंगे सिलेक्शन टूल पे। सिलेक्शन टूल की हेल्प से इसको इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे और हमारा जो करेक्टर है वो इस बार लेफ़्ट हैंड की तरफ देखेगा। मैं अपने लेफ़्ट हैंड की बात करूँ तो, तो इसको हमें कुछ इस तरीके से रखना होगा, यानी कि इसका जो जब ये लेफ़्ट तरफ देखेगा और सिर इसका थोड़ा सा ऊपर रहेगा तो कुछ ऐसा हमें देखना चाहिए कि हमारा जो करेक्टर है वो लेफ़्ट की तरफ देख रहा है। तो इसलिए हमें इसके हेयर्स को उसी हिसाब से सेट करना होगा। इसके बाद हमें जाना होगा फिर से लेयर टैब पे और हमें जाना होगा उस लेयर पे जहाँ पर मैंने आइज़ को ड्रा किया है। तो मैंने हैंड वाली लेयर में आइज़ को ड्रा किया है, उसको हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसकी आइज़ को कुछ इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे और इसमें थोड़ा सा यहाँ पर कुछ ऐसे से कुछ ऐसे चेंजमेंट लाएंगे। और इसके बाद इसके माउथ वाले लेयर में जहाँ पर हमने माउथ को ड्रा किया है उस वाली लेयर में जाएंगे। जाने के बाद इसके माउथ को भी अच्छे से सेट कर देंगे यहाँ पर कुछ ऐसे। तो इसके बाद हमारा करेक्टर ऐसा दिखेगा कि इसने अब लेफ़्ट की तरफ देखना शुरू कर दिया है। बस यहाँ पर थोड़ा सा बहुत अंतर है, यदि हमें दिखता है तो उसको हम सही कर सकते हैं। यानी कि जब ये लेफ़्ट की तरफ देखेगा, अभी ये लेफ़्ट की तरफ देख रहा है पर ये नीचे की ओर देख रहा है, पर हमें कुछ ऐसा दिखाना है कि ये लेफ़्ट की ओर तो देख रहा है पर ये दूसरे वाले करेक्टर को देख रहा है। तो उसके लिए हमें यहाँ पर इसके आंखों के डार्क सर्कल की तरफ थोड़ा सा ध्यान देना होता है। अभी आगे की वीडियो आएंगी जहाँ पर मैं इन सारी चीज़ों के बारे में भी आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर कुछ ऐसे, अब ये चूँकि लेफ़्ट की तरफ देखेगा और करेक्टर की तरफ देखेगा तो इसका जो आंखों का डार्क पॉइंट है वो उसी डायरेक्शन में होना चाहिए। और इसके बाद जो हमारे करेक्टर में मोमेंट देखेगी वो कुछ ऐसे देखेगी। तो ये था हमारे पहले फ्रेम का एनिमेशन, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो फिलहाल मैंने आपको पहले ही बता दिया, मुझे इसी इसकी आवश्यकता नहीं है, ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए किया, तो मैं इसको सिंपली डिलीट कर लेता हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पर अपने करेक्टर में करेक्टर से कुछ बुलवाना रहता था, बुलवाना होता है, तो वो हम कैसे करेंगे। तो मैंने उसके लिए पहले ही एक सेपरेट वीडियो दोस्तों बना दी है, मैंने पहले ही बता दिया, आ, जिसके लिए आप हमारे वीडियो के चैनल के डिस्क्रिप्शन में इसे जाके चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल मैं छोटी सी जानकारी के लिए आपको बता देता हूँ। तो फ़िलहाल मैंने यहाँ पर नाइन नंबर के फ्रेम से यहाँ पर अपने करेक्टर से बुलवाना शुरू किया है। और इसके बाद जब हम ये पाँच नंबर का फ्रेम बना लेंगे, यहाँ पर जो मैंने अपने करेक्टर में रोटेट करते हुए दिखाया था, यहाँ पर थोड़ा सा मूवमेंट दिखाया था। तो उसके बाद हम इन्हीं फ्रेम्स को आगे पेस्ट कर देंगे, यहाँ तक, कहाँ तक, नौ नौ नंबर के फ्रेम तक। इसके बाद दस नंबर के फ्रेम से हमें अपने करेक्टर से कोई बात बुलवानी है, तो वो हम कैसे करेंगे, तो मैंने पहले ही बता दिया, उसके लिए सेपरेट वीडियो अवेलेबल है हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके वो आप देख लें। लेकिन फ़िलहाल मैं छोटी सी जानकारी के साथ इसको आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए करना क्या होगा, हमारे पास ये जो नौ नंबर का फ्रेम है, इन्हीं फ्रेम्स को आपको आठ फ्रेम्स में आगे की ओर कॉपी पेस्ट कर लेना होगा। उसके बाद आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में से एक वीडियो का चार्ट मिलेगा, सॉरी माउथ लिपसिंग का चार्ट मिलेगा, जिसको आपको डाउनलोड कर लेना होगा। और यदि आप डाउनलोड नहीं करना चाहते, आपकी खुद की अपनी वॉइस क्लिप्स लगाना चाहते हैं तो आप वो भी लगा सकते हैं। बस उसको उसको करना क्या होगा, उसमें आठ फ्रेम्स होगी जो मैं आपको फाइल दूंगा एक माउथ क्लिप्स की, तो उन्हीं माउथ शेप्स को आपको एक एक करके आठ आठ फ्रेम में अलग लगा देनी है, अलग अलग करके एक एक करके लगा देनी है। जैसे कि यहाँ पर कुछ इस तरीके का माउथ शेप्स बारह नंबर में, तेरह नंबर में कुछ इस तरीके का, चौदह नंबर में कुछ इस तरीके से, पंद्रह में इससे, सोलह में ऐसे, और सातवें में फिर से ये रिपीट होने लगेगा। और उसके बाद जो हमारा माउथ लिपसिंग बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, मैं आप लोगों को दिखा दूँ। अब यहाँ पर थोड़ी सी हैंड मूवमेंट भी है, मैं उसके बारे में भी आपको बता दूंगा। यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, तो हैंड मूवमेंट को दिखाने के लिए सिंपली हमें करना क्या होगा, जैसे कि मुझे यहाँ पर बारह नंबर के फ्रेम से हैंड मूवमेंट दिखानी है, यानी कि इसके हाथ को कुछ ऐसा दिखाना है कि ये अपना हाथ जो है वो ऊपर की ओर उठा रहा है। तो इसके लिए करना क्या होगा, तेरह नंबर के फ्रेम पे आएंगे, ऑन स्क्रीन को ऑन कर देंगे और यहाँ पर हमें आप देख पा रहे होंगे जो हमारा बारह नंबर का हाथ की पोजीशन थी यहाँ पर कुछ ऐसे थी यहाँ पर, और इसी पोजीशंस को मैंने चेंज करके यहाँ पर तेरह नंबर के फ्रेम में कुछ इस तरीके से कर दी है। इसी के बाद पंद्रह नंबर में इसके एंड की पोजीशंस को आपको अरेंज करके कुछ इस तरीके से कर देना है और सोलह नंबर में कुछ इस तरीके से, और इसके बाद इसी पोजीशंस को आपको सात से आठ फ्रेम तक होल्ड करके रखना है, यानी कि इसी को कॉपी पेस्ट कर देना है। और बाद में जो मैंने शुरू में तीन चार फ्रेम में हैंड की पोजीशंस को यहाँ पर दिखाया था उसी को रिपीट कर देना है और उसके बाद आपका यहाँ पर हैंड मूवमेंट एनिमेशन भी बन जाएगा। इसके बारे में इसके बाद हम चर्चा करते हैं कि आपको यहाँ पर साउंड कैसे ऐड करना है। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर एक साउंड ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर प्लस वाले बटन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद ऐड ऑडियो पर क्लिक करेंगे तो आप अपनी गैलरी से जाके यहाँ पर कोई भी साउंड ऐड कर सकते हैं। और उस साउंड को माउथ लिपसिंग के साथ कैसे मैच करना है तो उसके बारे में भी मैं पहले सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, आप वो वीडियो देख सकते हैं। नहीं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बना बता सकते हैं, मैं लाइव आके आपको बता दूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तब तक के लिए खुश रहिए।